Hello students, how are you? आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। अब सब बच्चे अपनी उत्थान hindi व्याकरण बुक और रफ कॉपी निकाल लीजिए और आ जाइए हमारे आज के टॉपिक के साथ। हमारा आज का टॉपिक है कारक। बच्चों, कल के सेशन में आपने कारक और उसके छह भेद पढ़े। आज के सेशन में हम कारक का सातवां और आठवां भेद डिस्कस करेंगे। सातवां और आठवां भेद डिस्कस करने से पहले एक नज़र कारक और उसके विभक्ति चिन्हों पर। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह है ने, कर्म कारक को, करण कारक से के द्वारा, संप्रदान कारक के लिए को, अपादान कारक से अलग होना, संबंध कारक का, के, की, रा, रे, री, अधिकरण कारक में पर, संबोधन कारक हे, रे, अरे। हाँ तो बच्चों, अब हम बढ़ते हैं कारक के सातवें भेद अधिकरण कारक पर। बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार, स्थान या समय का पता चले उसे हम कौन सा कारक कहते हैं? अधिकरण कारक। आओ इसके कुछ एग्जाम्पल उदाहरण हम बुक से पढ़ते हैं। दादाजी कुर्सी पर बैठे हैं। तो बच्चों, दादाजी कहाँ बैठे हैं? कुर्सी पर। तो कुर्सी पर जो शब्द है वह स्थान का बोध करा रहा है, तो ये कौन सा कारक हुआ? अधिकरण कारक। नेक्स्ट, थैले में चिट्ठियां हैं। हाँ तो बच्चों, चिट्ठियां किसमें हैं? थैले में। तो थैले में क्रिया के स्थान का बोध करा रहा है, तो ये कौन सा कारक है? अधिकरण कारक। अब बढ़ते हैं आठवां भेद संबोधन कारक। तो बच्चों, जिसमें हम किसी को बुलाते हैं, जिसमें किसी को पुकारा जाता है, उसे हम कौन सा कारक कहते हैं? संबोधन कारक। आओ अब इसके कुछ उदाहरण हम पढ़ते हैं। अरे यह निबंध तुमने लिखा है। तो बच्चों, जो अरे है, ये अरे शब्द जो है ये किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? संबोधन के लिए। तो ये कौन सा कारक हुआ? संबोधन कारक। शाबाश, धोनी ने तो कमाल कर दिया। हाँ तो बच्चों, यहाँ पर जो शाबाश शब्द है वो किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? संबोधन के लिए। तो ये कौन सा कारक हुआ? संबोधन कारक।
आओ बच्चों, अब हम अभ्यास की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हाँ तो बच्चों, निम्नलिखित का क्या मतलब हुआ? नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर वन, कारक किसे कहते हैं? हाँ तो बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढने के लिए अब सब बच्चे पेज सिक्सटी सेवन आपने सीखा पर आ जाइए और उसके आगे सब बच्चे लिखो V very very important short form V V I. कारक किसे कहते हैं? संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया तथा वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध का पता चलता है उसे हम क्या कहते हैं? कारक। हाँ तो बच्चों, सेकंड प्रश्न है, कारक के भेदों के नाम बताइए। नंबर वन, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। तीसरा प्रश्न, करण कारक और अपादान कारक में क्या अंतर है? कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है उसे कौन सा कारक कहते हैं? करण कारक। अपादान कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होने का बोध होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। प्रश्न नंबर चार, संप्रदान कारक और कर्म कारक का अंतर स्पष्ट कीजिए। जिसके लिए क्रिया की जाती है वह संप्रदान कारक होता है। अब सब बच्चे एक्सरसाइज नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित रंगीन छपे पदों के कारक का नाम लिखिए। पदों का मतलब होता है जहाँ दो शब्द जुड़ जाते हैं उन्हें हम पद कहते हैं। तो इसमें बच्चे आपकी हेल्प करेगा 65 पेज पर बना हुआ कारक और उसके विभक्ति चिन्हों का चार्ट। जैसे नंबर वन, बालक छत पर खड़ा है। तो बच्चों ये कौन सा कारक हुआ? अधिकरण, क्योंकि यहाँ पर क्या दी गई है? प्लेस, जगह। नेक्स्ट, राम ने रावण को मारा, तो ये कौन सा कारक हुआ? कर्म कारक। बेटा नीचे आओ, तो ये कौन सा कारक हुआ?
संबोधन। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। अब देखो बच्चों, वृक्ष से पत्ते जब गिर गए तो वृक्ष से पत्ते अलग हो गए, तो जहाँ अलग होने का भाव हो वहां पर कौन सा कारक होता है? अपादान। नेक्स्ट, पिताजी ने पत्र लिखा, कौन सा कारक है? कर्ता कारक। यह सोनू की पतंग है। अब देखो सोनू का और पतंग का आपस में क्या हो गया? संबंध। तो यहाँ पर कौन सा कारक हुआ? संबंध कारक। सेकंड एक्सरसाइज, उचित विभक्ति से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें भी बच्चे आपकी हेल्प कौन करेगा? चार्ट या जो फर्स्ट एक्सरसाइज में ये वर्ड दिए हुए हैं। नंबर वन, अशोक कक्षा में निकला कि से निकला? से निकला। महेश खाने डैश संतरे लाया के लिए। प्रभा ने मिट्टी डैश मूर्ति बनाई। बेटा इसको किसी ने प्रभा नहीं बोलना, क्या पढ़ना है? प्रभा। प के पैर में र भ आ, प्रभा ने मिट्टी से मूर्ति बनाई। माँ ने भूखे को खाना खिलाया। प्रभा ने दरवाजा खोला। नेक्स्ट, अरे इतनी जल्दी लौट आई। करण कारक और अपादान कारक छांट कर वाक्य के सामने लिखिए। सबसे पहले तो बच्चों आपको करण कारक और अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह पता होना चाहिए। इन दोनों का विभक्ति चिन्ह क्या है? से। तो जहां अलग होने का भाव होता है वहां कौन सा कारक आएगा? अपादान। और जहां पर साधन के रूप में तो वहां पर कौन सा आएगा? करण कारक। बच्चे कलम से लिख रहे हैं, तो बेटा ये कौन सा कारक हुआ? करण कारक। लड़का छत से गिर पड़ा, तो अब देखो लड़का जो छत से गिर पड़ा तो ये कौन सा कारक हुआ? अपादान। माता जी बस से चंडीगढ़ जाती हैं, तो इसमें माता जी कैसे जाती हैं? बस से, तो बस क्या होगी? साधन। तो कौन सा कारक आएगा? करण कारक। वह शेर से डरता है, तो अब जहां पर डर का भाव हो, शर्माने का भाव हो, वहां पर कौन सा कारक होता है? अपादान। पेड़ से पके फल गिरते हैं, अब जब फल पेड़ से गिर गए तो कौन सा कारक आएगा? अपादान। छात्राएं विद्यालय से आ रही हैं, तो ये कौन सा कारक है? अपादान। निम्नलिखित प्रत्येक कारक का एक एक उदाहरण वाक्य बनाकर दीजिए। बच्चों ये देखो, ये सारे कारकों के नाम जो हैं वो लिखे हुए हैं, तो इसमें वाक्य बनाने में आपकी जो हेल्प है वो आपकी एक्सरसाइज नंबर वन टू थ्री जो है वो करेंगे।
हाँ तो बच्चों हमारा पहला कारक क्या है? कर्ता कारक। इसका विभक्ति चिन्ह क्या है? ने। तो इससे सेंटेंस क्या बनेगा? पिताजी ने पत्र लिखा। नंबर टू, कर्म कारक। तो इसका विभक्ति चिन्ह क्या है? को। राम ने रावण को मारा। नंबर थ्री, करण कारक से या के द्वारा। बच्चे कलम से लिख रहे हैं। नंबर चार, संप्रदान कारक के लिए को। भाई ने बहन को उपहार दिया। नंबर पाँच, अपादान कारक से मतलब अलग होने का भाव। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। नंबर सिक्स, संबंध कारक का, के, की, रा, रे, री। यह सोनू की पतंग है। नंबर सेवन, अधिकरण कारक में पर बालक छत पर खड़ा है। नंबर आठ, संबोधन कारक हे, रे, अरे, तुम इतनी जल्दी लौट आई। हाँ तो बच्चों, अब सब बच्चे घर से पार्ट इलेवन कारक दो बार दोहराएंगे और मतलब कि डिफ़िकल्ट वर्ड जो है अपनी कॉपी पर लिखेंगे।